Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे 2023 और 24 का जो हमारा बजट पेश किया गया है उसमें Disinvestment Target के बारे में। यूजुअली आपने देखा होगा कि जब भी बजट पेश किया जाता था तो Disinvestment के बारे में बहुत ज्यादा डिस्कशन होती थी, लेकिन इस साल शायद आपने नोटिस किया होगा कि इसके बारे में ज्यादा बात नहीं की जा रही। तो आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे कि भाई इसके बारे में ज्यादा बात क्यों नहीं की जा रही, और इसके अलावा जो हमारा करंट फाइनेंशियल ईयर यानी कि 2022-23 जो ईयर है इसमें जो सरकार का Disinvestment का टारगेट था, क्या सरकार उसको पूरा कर भी पाएगी या नहीं। तो आज के वीडियो में इन सभी टॉपिक्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम 2023 और 24 का जो बजट कल निर्मला सीतारमन जी ने पेश किया है उसको अगर हम हाई लेवल पे डिस्कस करें तो इस बजट में ओवरऑल जो सरकार खर्चा करने वाली है वो है पैंतालीस लाख तीन हजार करोड़ रुपए। तो ये पैसा आएगा कहां से? तो इसमें से एक तो होता है रेवेन्यू रिसीट, यानी कि जो टैक्स वगैरह से पैसा कलेक्ट किया जाता है वो लगभग होगा छब्बीस लाख बत्तीस हजार करोड़ रुपए। और इसके अलावा दूसरा जो सरकार का रिसोर्स होता है पैसे अर्न करने का वो होता है capital receipts, जिससे कि अठारह लाख सत्तर हजार करोड़ रुपए सरकार कलेक्ट करेगी। इसमें मेनली जो पैसा है वो बोरोइंग और दूसरी लाइबिलिटी से आता है, यानी कि जितना हमारा खर्चा है उससे कम इनकम होती है तो हम ये पैसा उधार लेते हैं। तो लगभग सत्रह लाख छियासी हजार करोड़ रुपए हम बोरोइंग और दूसरी लाइबिलिटी से पूरा करेंगे। लेकिन इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता था बजट का हर साल में, Disinvestment, जिसमें कि सरकार अपने लिए टारगेट रखती थी कि भाई इस साल हम एक लाख करोड़ रुपए की जो अपना स्टेक है डिफरेंट कंपनीज में उसको बेच करके इकट्ठा करेंगे। लेकिन हमने देखा है कि पिछले कई सालों से सरकार अपने टारगेट को मिस कर रही है। तो क्या सरकार ने 2023-24 में कोई भी Disinvestment Target नहीं रखा है? तो ऐसा नहीं है, इन्होंने इस साल में इकसठ हजार करोड़ रुपए का Disinvestment Target रखा है। इसमें से बताया जा रहा है कि इक्यावन हजार करोड़ रुपए का Disinvestment का टारगेट है और दस हजार करोड़ रुपए का asset monetization का, यानी कि जो सरकार के पास असेट्स है उनको बेच करके दस हजार करोड़ रुपए रेज करेगी। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि इकसठ हजार करोड़ रुपए सरकार या तो अपनी असेट बेच करके या जिन कंपनीज में इनका स्टेक है उसको बेच करके सरकार इस साल में कलेक्ट करने वाली है। और पिछले साल जो ये टारगेट था वो पैंसठ हजार करोड़ रुपए था, हालांकि सरकार ने अब इसको रिवाइज करके साठ हजार करोड़ रुपए कर दिया है। तो आने वाले पेजेस में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या सरकार ये साठ हजार करोड़ रुपए का टारगेट भी पूरा कर पाएगी या नहीं। और अगर हम ओवरऑल सरकार का जो रेवेन्यू होता है उसमें अगर capital receipts का महत्व देखें तो इस साल जो सबसे ज्यादा पैसा सरकार कलेक्ट करने वाली है वो जीएसटी से करने वाली है, सत्रह परसेंट। ऑब्वियसली बोरोइंग और अदर लाइबिलिटी से चौंतीस परसेंट होगा। उसके बाद अगर प्योरली टैक्सेस की बात की जाए तो सत्रह परसेंट जीएसटी से, पंद्रह परसेंट इनकम टैक्स से, सात परसेंट एक्साइज ड्यूटी से, चार परसेंट कस्टम से, पंद्रह परसेंट कॉर्पोरेट टैक्स से, और इन सब में एक छोटा सा अमाउंट आपको दिखेगा नॉन डेट कैपिटल रिसीट का, जिससे कि सरकार लगभग दो परसेंट अपना जो रेवेन्यू है वो जनरेट करने वाली है, और ये पैसा आएगा सरकार का Disinvestment से। और अब अगर बात की जाए कि भाई जो करंट जो फिस्कल ईयर है 2022-23, इसका जो Disinvestment Target है, क्या सरकार इसको पूरा कर पाएगी? तो इस साल का जो ओरिजिनल टारगेट था वो पैंसठ हजार करोड़ रुपए था। हालांकि जो अभी तक सरकार ने इसको अचीव किया है सिर्फ इकतीस हजार एक सौ सात करोड़ है, यानी कि अब से लगभग दो महीने से भी कम का टाइम बचा है इस फिस्कल ईयर में, और सरकार ने सिर्फ इकतीस हजार करोड़ रुपए किया है, यानी कि ओरिजिनल टारगेट का फिफ्टी परसेंट भी सरकार कंप्लीट नहीं कर पाई है। तो ऑब्वियसली इस बार भी पूरे चांसेस हैं पिछले तीन सालों की तरह कि सरकार अपना जो Disinvestment का टारगेट है उसको मिस कर जाएगी। और इन्होंने ऑलरेडी इसको रियलाइज कर लिया है कि साठ हजार करोड़ रुपए सरकार ने रिवाइज्ड प्लान में डाला है, और इसको भी पूरा कर पाना सरकार के लिए बहुत ही मुश्किल होने वाला है, क्योंकि दो महीने में अनलेस की कोई बहुत बड़ी डील IDBI बैंक टाइप की नहीं हो जाती तो सरकार इस टारगेट को पूरा नहीं कर पाएगी। और अगर हम देखें कि इकतीस हजार एक सौ सात करोड़ रुपए में सरकार ने अभी तक क्या बेचा है, तो इसमें भी सबसे बड़ा जो सरकार का Disinvestment हुई है वो एलआईसी के आईपीओ से हुई है, यानी कि एलआईसी में साढ़े तीन परसेंट का स्टेक बेच करके सरकार ने साढ़े बीस हजार करोड़ रुपए जनरेट किया है। और वो भी इन्वेस्टर सोच रहे होंगे कि भाई क्यों इन्होंने ऐसा किया, क्योंकि एलआईसी का शेयर लगातार आईपीओ प्राइस से नीचे ट्रेड कर रहा है। इसके अलावा थोड़ा बहुत ओएनजीसी में ओएफएस ला करके, गेल में ओएफएस ला करके, आईआरसीटीसी में ओएफएस ला करके, तो इन तरीकों से सरकार ने कुछ और पैसा जनरेट किया, बट ओवरऑल अभी तक इकतीस हजार एक सौ छह करोड़ रुपए रेस किया गया है। और अब अगर बात की जाए कि भाई सरकार बिल्कुल भी इस बजट में ज्यादा इसको हाईलाइट क्यों नहीं कर रही कि भाई कितना Disinvestment करने वाली है अगले साल में, तो शायद इसका रीजन ये है कि 2022-23 चौथा ऐसा साल हो जाएगा जिसमें कि गवर्नमेंट ने अपने Disinvestment के टारगेट मिस कर दिए हैं। तो सरकार शायद अब रियलिटी समझ गई है कि भाई Disinvestment करना इतना आसान नहीं है, तो ऑब्वियसली टारगेट रख रहे हैं अपने लिए, लेकिन उसको ज्यादा हाईलाइट नहीं कर रहे और अपने ऊपर ज्यादा प्रेशर नहीं लेना चाहते कि अपोजिशन या लोग इनसे सवाल पूछें कि भाई आप टारगेट मिस करते रहते हो लगातार। तो इस बार ये अपने लिए कम एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं ताकि उसको मिस करने का इनको ज्यादा दबाव ना हो। और अगर हम 2023-24 का Budget डॉक्यूमेंट देखेंगे तो जैसे हमने डिस्कस किया कि पैंसठ हजार करोड़ का जो ओरिजिनल टारगेट था 2022-23 का, उसको घटा करके साठ हजार करोड़ कर दिया गया है। और इसमें भी स्पेसिफिकली पचास हजार करोड़ सरकार बोल रही है कि Disinvestment से आएगा और दस हजार करोड़ asset monetization से। इन ए वे दोनों में ही सरकार की ये असेट्स हैं जो कि सरकार इनको बेच करके पैसा इकट्ठा करेगी। बट मुझे बहुत ही मुश्किल लगता है कि जो इकतीस हजार करोड़ से सरकार दो महीने के अंदर अंदर साठ हजार करोड़ रुपए तक पहुंच जाएगी, तो ज्यादातर जानकारी मान रहे हैं कि शायद इस साल का टारगेट पैंतीस हजार करोड़ के आसपास रह सकता है। और इस साल हमने टारगेट मिस क्यों किया है, इसके पीछे के कई कारण हैं। एक तो ओरिजिनली एलआईसी हमारे प्लान में नहीं था तो वो बोनस मिल गया, लेकिन BPCL हमारे प्लान में था जो कि अब परमानेंटली इन ए वे डिले हो गया है। और इसके अलावा BEML और शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया को जब सरकार प्राइवेटाइज कर रही थी तो उसमें कुछ रेगुलेटरी क्लियरेंसेस की प्रॉब्लम आई है। और IDBI बैंक जो कि अब इनका तुरुप का इक्का है, आ, उसको भी ऐसा माना जा रहा है कि सितंबर 2023 तक ही जाके ये कंप्लीट होगा, यानी कि इस फाइनेंशियल ईयर में इसका होना भी मुश्किल है। तभी सरकार इस साल बहुत ही आ, मुश्किल चांस है कि इस साल अपना टारगेट मीट कर पाएगी। और अगर 2023-24 की बात की जाए तो सेपरेटली कहीं पे भी आपने इसको बजट स्पीच में नहीं सुना होगा, आ, लेकिन अगर आप डॉक्यूमेंट्स में डिटेल में जाएं तो इनके जो सरकार के रिप्रेजेंटेटिव हैं उन्होंने बोला है कि ओवरऑल इकसठ हजार करोड़ रुपए का टारगेट है, जिसमें कि अगेन इक्यावन हजार करोड़ प्योरली Disinvestment से है और दस हजार करोड़ asset monetization. हालांकि अल्टीमेटली ओवरऑल सरकार सोच रही है कि 61,000 करोड़ अगले साल रेस करेगी, तो देखना होगा कि ये पूरा हो पाता है नहीं हो पाता। तो इसमें सबसे बड़ा स्टेक तो ऑब्वियसली IDBI बैंक का होगा, जिससे कि सरकार हो सकता है कि पच्चीस तीस हजार करोड़ रुपए के आसपास रेस कर ले। और इनके अलावा shipping corporation of India, NMDC steel, BEML, HLL life care, container corporation of India and Vizag steel, ये कुछ बेट्स होंगी जिसपे कि सरकार रिलाय करेगी इस इकसठ हजार करोड़ के टारगेट को पूरा करने के लिए। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.